Hello guys, welcome back to this channel. Guys, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे telecom इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें। देखिए, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि स्पेक्ट्रम की ऑक्शनिंग शुरू होने वाली है फर्स्ट मार्च 2020 के ऊपर। उसके ऊपर आपको डिटेल में बताऊंगा जल्दी ही, लेकिन इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि reliance Jio, आपको पता है मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा लीडर है आज की डेट में telecom इंडस्ट्री में। तो यहाँ पे ये एक अपनी अलग से इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी IPO को लॉन्च कर सकता है 2021 में। इसके ऊपर बिजनेस स्टैंडर्ड के एक आर्टिकल के जरिए मैं आपको अपडेट करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा vodafoneidea, airtel की क्या सिचुएशन अभी के समय पे है। बारह बज के पैंतीस मिनट के स्टेटस पे अगर आप vodafoneidea के चार्ट को देखेंगे तो एक बहुत अच्छी रैली हम लोगों को देखने को मिली है आज। अभी भी बारह बज के, अ, पैंतीस, ते-, एक बज के पैंतीस मिनट का टाइम हो रहा है और बारह रुपये पंद्रह पैसे के ऊपर अभी भी ये ट्रेड हो रहा है, जो कि आप देखें तो अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस से पैंसठ पैसे ऊपर यानी 5.65% ऊपर ट्रेड हो रहा है। आज की ओपन प्राइस थी 11.45 और 11.30 का लो बनाता है और 12.25 का हाई। अब बात करते हैं airtel की क्या सिचुएशन है। airtel की सिचुएशन अगर आप देखें तो 549 पे ओपन हुआ और 545 का लो बनाता है और 565 का हाई बनाता है और 561.00 के ऊपर अभी ये ट्रेड हो रहा है, जो कि 13.85 रुपये ऊपर है अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस 547.15 के रिस्पेक्ट में और 2.53% ऊपर है। अभी तक इसमें जो टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम है one crore seventy eight lakh fifty eight thousand six hundred seventy nine, जो कि अल्टर हो गया। इसके अलावा reliance के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको ज़बरदस्त तेज़ी आज देखने को मिल रही है। 1903 की ओपन प्राइस के बाद 1899.90 का लो बनाने के बाद 1951 का हाई बनाया है और अभी आप देखें तो 1950.85 के ऊपर ट्रेड हो रहा है, जो कि 53.60 रुपये ऊपर है अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस के रिस्पेक्ट में, या फिर 2.83% ऊपर है। One crore twenty one lakh thirty eight thousand two hundred ninety two total अभी तक का वॉल्यूम ट्रेडेड है और अब बारह बज एक बज के अड़तीस मिनट का स्टेटस आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ। 1.2, अ, मिलियन करोड़ इसकी जो टोटल मार्केट कैप है। तो reliance Jio एक नया IPO लेके आ सकता है इस, अ, न्यू ईयर 2021 में। ऐसा इसलिए मैं बोल पा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो ये एक आर्टिकल है, इस आर्टिकल के ज़रिए यही चीज़ें इसमें बताई गई हैं।
वैसे तो इसके अलावा अगर देखें तो 2021 में बहुत सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स होने वाले हैं, ठीक है, जैसे कि 4G और 5G स्पेक्ट्रम की ऑक्शनिंग होने वाली है इस साल, ठीक है। इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग हो सकती है reliance Jio की, ठीक है। इसके अलावा telecom सेक्टर के अंदर रेवेन्यू ग्रोथ को लेकर के काफ़ी उम्मीदें बनी हुई हैं। तो जो दो, 2021 का नया साल है ये बहुत सारी इवेंट्स को दिखा सकता है, ठीक है। तो इन इसके अलावा आपको एक चीज़ और भी बताया था मैंने कि जो फाइव जो एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू ड्यूज़ हैं उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का रिव्यू शायद वहाँ से कुछ ऐसी चीज़ें निकल के आ जाएं जो रीकैलकुलेशन या रीअसेसमेंट को you know अलाउ करें, जिससे telecom सेक्टर के ऊपर जो कर्जा का बोझा कर्ज का जो बोझ लादा गया है शायद कुछ हल्का हो जाए, जिससे telecom इंडस्ट्रीज़ अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करके अपने सर्विसेज को और अच्छे से मजबूत और बेहतर बना सकती हैं, राइट। तो एक क्लासा की एक रिपोर्ट है, उसी के ज़रिए मैं आपको अपडेट कर पा रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पे क्लासा जो है विजुलाइज करती है कि ये 2021 में मोस्ट मोस्ट लाइकली जो है reliance Jio का IPO लॉन्च हो सकता है, राइट। यहाँ पे reliance Jio जो है इंटेंसिफाई कर रहा है मार्केट के अंदर, और यहाँ पे इन्होंने ये तक एज्यूम कर डाला है कि फिस्कल ईयर 2023 तक revenue market share of Reliance Jio would be 32 billion dollar, यानी दो हज़ार तीन सौ उनसठ बिलियन रुपए, राइट। ये ऐसी फोरकास्टिंग करी है reliance Jio के लिए, राइट। तो यहाँ पे देखिए सिचुएशन क्या है कि अब आने वाले टाइम ही बताएंगे क्या है सिचुएशन, लेकिन यहाँ पे डिपेंड करता है कि राइवल ऑपरेटर्स जैसे कि airtel हो गया, vodafoneidea हो गया, ये दोनों कितना अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्चा करते हैं reliance Jio को टक्कर देने के लिए, राइट। कब से, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सर्विस की वैल्यू है। सर्विस अगर आपकी क्वालिटी, अगर आपके नेटवर्क की अच्छी होगी तो डेफिनेटली लोग आपको ऑप्ट करेंगे, राइट। तो यहाँ पे बेसिकली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि reliance भारती airtel और वोडा आइडिया की सर्विसेज नहीं है अच्छी, हैं, उनकी बहुत अच्छी हैं, लेकिन किसी किसी एरिया में, वैसे तो reliance Jio के भी किसी किसी एरिया में नेटवर्क ही नहीं आता, इंडोर नेटवर्क तो reliance Jio का ही नहीं आता, राइट। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं कि वोडा आइडिया के अंदर टेली you know network की प्रॉब्लम है। airtel, airtel के अंदर तो खैर इस तरीके की दिक्कत नहीं सुनने को मिलती है, लेकिन वोडा आइडिया को लोग लेकर के काफ़ी कंप्लेन करते रहते हैं। तो शायद थोड़ा बहुत किसी किसी एरिया में हो सकता है वहाँ पे नेटवर्क ना पहुँच पा रहा हो, तो वो नेटवर्क जो नहीं पहुँच पा रहा उसको लेकर के vodafoneidea भी अगर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा इन्वेस्टमेंट करे और खर्चा करे ताकि नेटवर्क की क्वालिटी और बढ़िया बनाई जा सके। jio को टक्कर देना है तो डेफिनेटली jio से बेस्ट तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि उससे कम में काम नहीं चलेगा। और कंपनी कर भी रही है, कोशिश कर रही है, लेकिन दिक्कत सबसे ज़्यादा यहीं से शुरू हुई थी एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू को लेके। अंठावन हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा लाद के दे दोगे किसी कंपनी के ऊपर जिसको पहले से ही तुमने दबवा दिया reliance Jio को लेकर के, वो कंपनी कैसे अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्चा कर पाएगी यार? उसके लिए सांस लेना तक मुश्किल आपने कर दिया। और आप उम्मीद कर रहे हो कि वो खर्चा करे, कहाँ से खर्चा करेगी? सीधी सी बात है, कहाँ से खर्चा करेगी यार? उसके पास आपको एटलीस्ट सांस लेने के लिए आपने उसको जगह ही नहीं दिया। तो यहाँ पे एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू लेकर के बहुत बड़ी you know problem create कर दिया। लेकिन देखते हैं आगे रीअसेसमेंट कुछ होता है तो ज़रूर यहाँ पे vodafoneidea अपने सर्विसेज में और अपने रेवेन्यू मार्केट शेयर में ग्रोथ दिखाएगा। और उम्मीद है कि आने वाले टाइम में इसके अंदर फंड रेजिंग को लेकर के जो बातें चल रही हैं सक्सेसफुली निकल के आए और कंपनी अपने स्टॉक प्राइस को तीस रुपये से ऊपर बढ़ता हुआ दिखे। उम्मीदें यही हैं, आगे सिचुएशन बताएगी। और बहुत जल्दी ही इसी हफ्ते के अंदर या इस हफ्ते के अगले हफ्ते के अंदर एक आपको न्यूज़ सुनने को मिल सकती है कि vodafoneidea की जो two point three point four billion dollar I think so पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का जो अमाउंट इन्वेस्टमेंट है इनका आ सकता है, राइट। इसके ऊपर अपडेट आ सकती है क्योंकि ड्यू डिलीजेंस ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। तो 2021 is 2021 is very important for such things, events which are going to occur. Reliance Jio एक IPO के रूप में अगर आ जाता है तो थोड़ा सा you know IPO के जरिए फंड रेस करेगा अपने सर्विसेज को और बेस्ट से बेस्ट बनाने में। तो दिक्कत यही है कि यहाँ पे vodafoneidea और airtel को भी कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि इसको इंटेंसली कॉम्पिटिट करने के लिए कॉम्पीट करने के लिए ऑब्वियसली उसी लेवल का खर्चा इनको भी करना पड़ेगा। अगर वो IPO लेके आएगा डेफिनेटली उसका फंड रेस फंड रेसिंग के लिए ही आ रहा है। IPO क्यों लेके आ रहा है? इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कोई कंपनी क्यों लेके आती है? क्योंकि उसको फंड चाहिए होता है। फंड क्यों चाहिए होता है? क्योंकि वो अपने सर्विसेज को एक्सपेंड करती है। एक्सपेंड करने से क्या उसको मिलता है? एक्सपेंड ज़्यादा करेगी उसको ज़्यादा रेवेन्यू मिलेगा, ज़्यादा शेयर मिलेगा उसको। समझ रहे हैं बात को? तो ये पॉइंट्स हैं जिसको आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। तो this is all for this video. I hope you guys like this information. Guys, if you liked it, please give a thumbs up for this video, and if you are new here, consider subscribing and press the bell icon to get notifications timely. और Demat या trading account अगर किसी को ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ आपको एक लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करके आप UPSTOX के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। See you guys next time, till then take care, thank you for watching this video.